Hello students, welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो आज मैं एक बार फिर से बेटा, जो बच्चे एमए प्राइवेट के फॉर्म भर रहे हैं, बहुत से बच्चों को पेपर्स के बारे में या एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में नहीं पता है, तो मैं एक बार आज फिर से आप लोग को रिपीट कर देती हूँ, क्योंकि अभी काफ़ी बच्चे फॉर्म भर रहे हैं अपने। ठीक है, तो सोशलॉजी से जो भी बच्चे एमए प्राइवेट का फॉर्म भर रहे हैं सीसीएस यूनिवर्सिटी से, ये वीडियो उन्हीं बच्चों के लिए है। मैं इसमें आपको फर्स्ट ईयर वाले बच्चों के लिए और सेकेंड ईयर वाले बच्चों के लिए पेपर्स की डिटेल आपको थोड़ा डीप में बता रही हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा। पहले हम एमए प्राइवेट फर्स्ट ईयर की बात करते हैं, ठीक है। तो एमए प्राइवेट फर्स्ट ईयर में बेटा टोटल जो है वो आपके थ्योरीज के सेवन पेपर होते हैं। थ्योरी के सेवन पेपर में हर पेपर आपका जो है वो हंड्रेड मार्क्स का होता है, ठीक है। एग्जाम जो है वो आपके थ्योरी बेस पे होते हैं। फर्स्ट ईयर में कोई वाइवा नहीं होता, कोई प्रैक्टिकल नहीं होता, किसी तरीके का कोई भी वैसा वर्क नहीं होता जो प्रैक्टिकल से रिलेटेड हो, कोई फाइल नहीं बनाई जाती है, ठीक है। खाली आप लोग के एग्जाम होते हैं। एग्जाम आपके मार्च में मान के चलिए कि मार्च की फर्स्ट वीक या सेकंड वीक से स्टार्ट हो जाएंगे। अभी तो आप लोग के फॉर्म भरे जा रहे हैं, जब फॉर्म भरने बंद हो जाएंगे उसके बाद फिर आप लोगों की कुछ टाइम बाद डेट शीट भी आ जाएगी। तो मार्च के second week, first week, last week में कभी भी एग्जाम की डेट शीट आपकी आ सकती है। एग्जाम जो है वो आपके मार्च अप्रैल में ही होंगे। फर्स्ट ईयर वालों के लिए जो नोट्स हैं, तो मार्केट में बेटा आप लोगों के लिए खाली चित्रा नामक मॉडल पेपर होता है, वो आता है एमए के लिए, प्राइवेट वाले बच्चों के लिए। उसमें चित्रा जब आप लेंगे, इस समय आपको मार्केट में मिल भी रही होगी चित्रा, तो जल्दी से जल्दी जिन बच्चों ने नहीं ली है वो जाकर के परचेस कर ले। और फर्स्ट ईयर वाले बच्चे ध्यान से सुनिए कि जो फर्स्ट ईयर वाले बच्चे हैं वो मार्केट से सेकेंड ईयर की चित्रा भी खरीद लें, क्योंकि जब आपका फर्स्ट ईयर क्लियर हो जाएगा, अभी आप फर्स्ट ईयर का एग्जाम देंगे मार्च अप्रैल में, उसके बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा जून जुलाई तक, ठीक है। तो आपके पास अगस्त से लेकर के पूरा जनवरी फरवरी तक का टाइम होगा जब आपके सेकेंड ईयर के एग्जाम होने होंगे, तो आपके पास चित्रा होगी तो आप उससे सेकेंड ईयर का सिलेबस अपना पढ़ सकते हैं, क्योंकि चित्रा जो है वो बेटा इसी टाइम मिलती है मार्केट में, उसके बाद फिर वो आना बंद हो जाती है और बहुत ही कम जो है दुकान वाले चित्रा मॉडल पेपर जो है वो अपने पास रखते हैं। तो इसलिए फर्स्ट ईयर वाले बच्चे सेकेंड ईयर की भी चित्रा ले लें। ये चीज मैं आपको अभी पहले ही बता दे रही हूँ, नहीं तो फिर आगे चल के आपको बहुत दिक्कत आएगी। आपके पास काफी टाइम होगा बट पढ़ने के लिए आपके पास मटेरियल नहीं होगा। तो फर्स्ट ईयर वाले बच्चे सेकेंड ईयर की चित्रा भी खरीद लें।
सिलेबस में किसी तरीके का कोई चेंजेस नहीं आते हैं, कोई पेपर पैटर्न कुछ चेंजेस नहीं किए जाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर वाले जो है वो सेकेंड ईयर की भी चित्रा ले लें। टोटल जो आप लोग चित्रा लेंगे ना वो मेरे ख्याल से 700-800 तक की आपकी सारे सेवन सब्जेक्ट की आपकी चित्रा आएंगी, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर वालों के अब हम बात करते हैं पेपर की, तो पेपर बेटा आपके हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के होंगे। एक पेपर में आप लोग के टोटल टेन क्वेश्चन आएंगे, टेन में से आपको फाइव क्वेश्चन करने होंगे। एक क्वेश्चन आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा, ठीक है। तो उसमें आप लोग का पूरा थ्योरी पैटर्न आएगा। एक क्वेश्चन जो है वो आपको चार पेज का करना है, पूरा लिखने का होगा, तो आपको हर हालत में लिखने की प्रैक्टिस होनी चाहिए, क्योंकि फर्स्ट ईयर में पूरा थ्योरी का पेपर आता है। तीन घंटे आपका पेपर होगा, तीन घंटे में आपको पांच क्वेश्चन करने होंगे। मान के चलिए कि हर क्वेश्चन जो है वो आपका आधा घंटे का होगा, ठीक है। तो आप लोग को अभी से लिखने की प्रैक्टिस करनी होगी, जितना आप लिखने की प्रैक्टिस कर लेंगे उतना आपको एग्जाम में इजी रहेगा। तो फर्स्ट ईयर वालों के बारे में मैंने ये डिटेल बता दी है। फर्स्ट ईयर वालों के टोटल जो हैं वो सेवन सब्जेक्ट हैं बेटा आप लोग के, ठीक है। तो टोटल सेवन सब्जेक्ट में मैं आप लोग को सेवन सब्जेक्ट के आपके टोटल नाम भी बता देती हूँ। फर्स्ट पेपर जो है वो है आपका सोशियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट, सेकेंड है आपका क्लासिकल थिंकर, थर्ड है methodology of social research, fourth paper है आपका रूरल सोशियोलॉजी, फिफ्थ पेपर है आपका basic statistics computer application in social research, six paper है आपका नियो क्लासिकल थ्योरीज और सेवेंथ पेपर है आपका सोशल चेंज इन कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो ये टोटल जो है आप लोगों के सेवन सब्जेक्ट हैं। नॉर्मल आपके पेपर होंगे थ्योरीज के, सेवन पेपर होंगे हंड्रेड मार्क्स के। अच्छा, पासिंग मार्क्स जो है वो इसमें बेटा आपको हंड्रेड में से जो है वो फोर्टी मार्क्स आपको चाहिए ही चाहिए पास होने के लिए फर्स्ट ईयर में, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर वालों की डिटेल मैंने आप लोग को बता दी है, सेकेंड ईयर वालों की डिटेल मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बताऊंगी। तो ये सारी फर्स्ट ईयर की डिटेल थी। अगर आप लोग को कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग मेरे से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, आपके जितने फ्रेंड्स हैं उनमें शेयर करिए, क्योंकि मैं एमए से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पे डालती रहती हूँ।